अगर मिया और बीबी एक साथ रहने का समय तक जो भी आप प्रोपर्टी एक्योर किया था उसका 50% अधिकार वाइफ को दीजिए नमबर वान, नमबर टू आप तिन तिन साधी मत किजिए, एक साधी किजिए वेरी वेरी क्लियर कि कोई मुसल्मान, मर्ड और मेल, वी शुड़ नर स्टादी अस मेरी ट्री फिमेल, एक बीबी, एक हाजबन, दो बच्चा, खुसी से रखो तो यह हमारा स्टैन है, तो इसमें हम बहुत कम्प्लेक्स नहीं होना साथा हूँ हमारा बहुत ही क्लियर स्टैन है, आप अगर पिटा है, तो बेटा को जो प्रोपर्टी का राइट दे रहा है, इक्वेल सेर आप बेटी को गिदे दीजिए उसमें कोई हमारा कनफ्यूजन नहीं है, तो असाम गर्मेन का माइन हर इशू में वेरी क्लियर और सार्व है, कि आप तलाक मत दीजिए, आप लिगेली डाइवोर्ज दीजिए अगर मिया और बीबी एक साथ रहने का समय तक जो भी आप प्रोपर्टी एक्यूर किया था, उसका 50% अधिकार वाइफ को दीजिए, नमबर वाइफ, नमबर टू, आप तिन तिन साधी मत किजिए, एक साधी किजिए, नमबर ठी, अगर आप पिता हैं, तो मुसलमान महिला को, मुसलमान बेतिव को, बेटा का समान आपका प्रोपर्टी में अधिकार दीजिए, तो ये तीन मुद्दा में हम लोग बहुत ही क्लियर है, हम लोग का सलीक्षन वेरी क्लियर और सार्व है, और उसमें हमारा जो आसाम प्रोडेश का जो मुसलमान लोग है, मेरा बात को को लोग सपोर्ट भी करता है, हमारा इहां में कोई बहुत ज़्यादा कॉन्फलिक्ट नहीं है, अगर कोई आके कॉन्फलिक्ट खाड़ा करना साथ अलग बाद है, इनहरेंटली मुसको कोई मुसलमान क्वेस्टन ले करता है, कि आप क्यों हमको टीन बेबी भी साधी करने म माना किया है, सब तो उल्टा बोला है कि दादा आप अच्छा बोला है लोगों को एतीन-तीन साधी नहीं करना साहिए, आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम, टाइम्सनाव नभारत को यूट्यूब पर लाइब देखिए, सब्सक्राइब करिए, और बेल आइकन ज़ जरूर देखिए, जरूर देखिए